नमस्कार दोस्तों, और Study with Gyan Prakash में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज 15 नवंबर है, यानी कि मिला जुला कर नवंबर भी आधा बीत चुका है। जिंदगी यूं ही बीतती चली जाएगी और एक दिन हमें पता चलेगा कि सारा समय खत्म हो गया। खासतौर से जो लोग प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, जिनके मन में यह रहता है कि कल से हम तैयारी को शुरू करेंगे, उनके हाथ अक्सर निराशा ही लगने वाली है। तो यूपीपीएससी के द्वारा यहाँ पर देखो विज्ञापनों का एक क्रम शुरू कर दिया गया है और आगामी कुछ दिनों में, कुछ सप्ताहों में आपको सारे विज्ञापन मिलने वाले हैं। तो यूपीपीएससी के द्वारा जो क्रम निश्चित किया गया है उसमें सबसे पहले पीसीएस जे के लिए विज्ञापन जारी किया जाएगा। और दोस्तों पीसीएस जे में कौन अप्लाई कर सकता है, तो दोस्तों देखो यहाँ पर जो पीसीएस जे की वैकेंसी होगी इसमें लगभग 300 से ज़्यादा पद रहेंगे। और इसमें जो लोग विधि स्नातक हैं, यानी कि जिन लोगों ने एलएलबी किया हुआ है, वो लोग इसमें आवेदन कर पाएंगे। उम्र सीमा वही रहती है 21 से लेकर 40 साल तक, और नियमानुसार 5 साल की छूट भी मिलती है। तो पहला विज्ञापन पीसीएस जे का होगा और पीसीएस जे के जस्ट बाद जो अगला विज्ञापन आने वाला है वो आपके लिए बहुप्रतीक्षित है। और विज्ञापन आप जानते ही हैं कि ये विज्ञापन किसका होगा। जी हाँ दोस्तों, आर ओ ए आर ओ दो हज़ार बाईस तेईस का विज्ञापन जारी होने जा रहा है। और इसके बाद फिर बीईओ का विज्ञापन जारी होगा, then LT grade का जारी होगा, और भी कई विज्ञप्तियां जारी होनी है जिस पर आपको अभी इंतजार करना पड़ेगा। यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए एक बात ध्यान में रखिएगा कि अगर आप आर ओ ए आर ओ और बीईओ के लिए तैयारी करना चाहते हैं तो आप एक साथ दोनों परीक्षाओं की तैयारी कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि दोनों का जो सिलेबस है दोनों में ही जीएस और हिंदी दोनों कंपलसरी है। यानी कि अगर आप जीएस, हिंदी और निबंध तीनों की तैयारी कर ही रहे हैं तो ये दोनों ही परीक्षाएं आपके लिए शानदार हैं। हाँ, आरओ के लिए आपके पास सिर्फ स्नातक होना चाहिए, एआरओ के लिए ओ लेवल या इसके समकक्ष कोई कंप्यूटर डिप्लोमा होना चाहिए, बीईओ के लिए आपके पास बीएड होना चाहिए। यही इसमें जो योग्यता होती है उसमें जरा सा डिफरेंस है। लेकिन कई लोग ऐसे होंगे जिनके पास स्नातक भी होगा, उनके पास ओ लेवल भी होगा और बीईओ के लिए बीएड भी उन्होंने किया होगा। तो जिनके पास तीनों ही सर्टिफिकेट है वो लोग तीनों में जा सकते हैं। जिनके पास सिर्फ स्नातक है वो आरओ में आ सकते हैं। अच्छा, आरओ में चयन प्रक्रिया थोड़ी सी सरल होती है, मतलब कि सिर्फ आरओ में क्या होता है कि आप प्री दे दीजिए, मेंस दे दीजिए, आपका चयन कर लिया जाएगा। एआरओ में क्या होता है कि प्री होगा, मेंस होगा, उसके बाद टाइपिंग टेस्ट भी होगा, तब जाके आपका चयन होता है। और बीईओ में प्री होता है और मेंस होता है। तो इसके बाद आपको पता ही है कि पीसीएस की परीक्षा तो जून में होनी ही है। पीसीएस 2023 की जो प्रारंभिक परीक्षा है ये जून में होनी है, जिसके लिए फरवरी में विज्ञापन जारी होंगे। तो जून 2023 के लिए भी अगर आप चाहें तो अभी से तैयार हो सकते हैं। जीएस सेम ही रहता है, यानी कि जो चीज़ आप पढ़ेंगे किसके लिए, आर ओ आर ओ के लिए और BEO के लिए, वही चीज़ आपको PCS में भी पढ़ना है। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि LT grade में भी जो है जीएस पूछा जाता है, तो LT grade की तैयारी भी, यानी कि ये चार परीक्षाएं ऐसी हैं जिसकी तैयारी अगर आप चाहें तो एक साथ कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें जीएस तो कॉमन है, बाकी जो है PCS में सेकंड पेपर सीसेट का होता है प्रारंभिक परीक्षा में, और PCS में आप जानते ही हैं कि फिर मुख्य परीक्षा में कुल मिला के आठ पेपर होते हैं। PCS के बारे में सारी जानकारी मैंने आपको उपलब्ध करा रखी है। अभी छः महीने का समय है, अगर आप चाहें तो छः महीने में अच्छी खासी तैयारी आप कर सकते हैं PCS के लिए। और जो परीक्षाएं होनी है उसमें भी बहुत ज़्यादा समय आपके पास नहीं है। मान चलिए कि खंड शिक्षा अधिकारी के लिए आपके पास अब चार महीने का समय, यही मान चलिएगा कि चार महीने में आपको प्रिपेयर होना है, तो समय ज़्यादा नहीं है आपके पास। और इसके लिए नियमित रूप से आप लोग करंट अफेयर और जीएस पढ़ते रहिए। करंट अफेयर का जो जो डेली वीडियो होता है फ्रेंड्स, ये आपको मिलता है हमारे नए channel study with Gyan Prakash two point zero पर, जिसका सब्सक्रिप्शन लिंक मैं आपको दे दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में, जाकर अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं और देखो LT grade के बारे में एक लेटेस्ट अपडेट आ रही है कि पुराने पैटर्न पर परीक्षा होगी या नए नए पैटर्न पर। तो जैसा कि आप जानते हैं कि 2018 में UPPSC ने पहली बार LT grade की परीक्षा करवाई थी और उसमें सिर्फ एक परीक्षा हुई थी। परीक्षा के पैटर्न के बारे में आपको बता दें तो कुल मिला के 150 प्रश्न पूछे गए थे। इसमें 120 प्रश्न आपके सब्जेक्ट से थे और बाकी जो 30 प्रश्न था ये जीएस से था, ठीक है। और देखो ये जो प्रश्न पूछे गए थे तो इसमें जीएस भी काफ़ी टफ लेवल का पूछा गया था। करंट तो बहुत ही कायदे का पूछा गया था, अच्छे खासे लोग जो थे वो 30 में से 15-20 क्वेश्चन ही कर पा रहे थे। तो यानी कि जो पैटर्न था वो यही था, उसमें जीएस और सब्जेक्ट से संबंधित एमसीक्यूज पूछे गए थे 150 और फिर उसी पर फाइनल मेरिट बनाई गई थी। उसके बावजूद बहुत सारे लोग ये जो क्राइटेरिया था, पासिंग क्राइटेरिया, जिसमें कुछ निश्चित परसेंट लेकर पास होना था, तो उस सीमा को ही पार नहीं कर पाए थे और बहुत सारी सीटें खाली रह गई थी बहुत सारे विषयों की। तो देखो यहाँ पर बीच में एक और जानकारी आई थी कि LT grade की परीक्षा में प्री के बाद मेंस भी कराया जाए, लेकिन अभी तक इस पर डिसीजन नहीं हो सका है। और फिलहाल यही प्रतीत हो रहा है कि पैटर्न पर कोई बदलाव नहीं होगा, पुराने पैटर्न पर ही LT grade की परीक्षा होगी। क्यों? क्योंकि देखो LT grade का समकक्ष ही होता है टीजीटी, और टीजीटी की जो परीक्षा होती है उसमें सिर्फ एक परीक्षा होती है। तो अगर LT grade में थोड़ा सा चेंज होता है तो टीजीटी में भी चेंज करना पड़ सकता है। तो यही वजह है कि टीजीटी और LT grade में सिर्फ एक ही लेवल की परीक्षा हो सकती है। तो अभी चेंजेज होने की कोई संभावना नहीं प्रतीत हो रही है। हालांकि नोटिफिकेशन से पहले में भी पॉसिबल है कि कुछ चेंजेज हो भी सकते हैं, क्योंकि हर संस्था कोई भी परीक्षा होती है उसका आयोजन अपने तरीके से कराती है, ठीक है। तो आप लोग थोड़ा सा मेंटली अपने आप को प्रिपेयर रखिए, लेकिन ये तय रहेगा कि जब मुख्य परीक्षा होगी तो उसमें भी जो प्रश्न आएंगे वो एमसीक्यूज के आधार पर ही आएंगे। डिस्क्रिप्टिव जो है क्वेश्चन आने की संभावना लगभग न के बराबर है। और आगे बढ़ते हैं तो बिहार पुलिस में भर्ती आई हुई है, छः सौ नवासी पद हैं। इसके लिए इंटरमीडिएट अगर आप पास हैं और कुछ अतिरिक्त योग्यताएं आपके पास हैं और उम्र सीमा 18 से लेकर 25, 27, 28, 30 साल तक है, पदानुसार अलग अलग है, तो आप आवेदन कर सकते हैं। इसमें आवेदन करने के लिए आपके पास समय है 14 नवंबर तक। सबसे पहले तो रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद फिजिकल टेस्ट होगा और दोनों के ही आधार पर जो है आपकी नियुक्ति ली जाएगी। तो जो रिटन टेस्ट होगा उसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे हिंदी, अंग्रेजी, गणित, सामाजिक विज्ञान आदि विषय से, और उसके बाद आपका फिजिकल टेस्ट होगा। इसके लिए जो वेबसाइट है वो क्या है, C S B C dot B I S dot N I C dot in. आवेदन शुल्क रहेगा छः सौ पचहत्तर रुपये। तो इस पर भी आप लोग विजिट कर सकते हैं और देख सकते हैं अगर आप आवेदन करना चाहते हैं। और देखो एक खबर और भी है यहाँ पर कि यूपी वालों को विदेश में बम्पर नौकरियाँ। तो खबर ये करी कि प्रदेश में पहला मौका है जब हजारों युवाओं को सरकारी चैनल से विदेश में नौकरी करने का बम्पर ऑफर मिलने जा रहा है। 6000 से ज़्यादा लोगों की डिमांड बहरीन से आई है। इसमें doctor, engineer, nurse, mechanic, cook, driver से लेकर तमाम अन्य क्षेत्रों में काम करने वाले लोग शामिल हैं। बहरीन की कंपनी ने यूपी सरकार के एनआरआई सेल के साथ इसके लिए करार किया है। प्रदेश सरकार स्थानीय अवसर पर रोजगार के मौके उपलब्ध कराने के साथ ही विदेशी कंपनियों के साथ भी रोजगार संबंधी करार कर रही है। इसी कड़ी में एक समझौता हुआ है बहरीन की एक कंपनी के साथ। तो मतलब यह कि आप सरकारी चैनल से जाएंगे तो आपका वहाँ पर कोई शोषण नहीं होगा और नौकरी भी आप आरामदेह तरीके से कर पाएंगे। तो इसके लिए नौकरी का ये जो कॉन्ट्रैक्ट है दो साल के लिए होगा। जो लोग चयनित होंगे उन्हें आने जाने पर एयर टिकट भी कंपनी देगी। तो कौन कौन से ट्रेड हैं ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप लोग नियमित रूप से चैनल पर बने रहें। और देखो आगे बढ़ते हैं तो अनुदेशकों की भर्ती में सीटीआई अनिवार्यता को दरकिनार करने के खिलाफ बहस जारी। उत्तर प्रदेश औद्योगिक प्रशिक्षण सेवा नियमावली के उपबंधों की वैधता को चुनौती का मामला। तो यहाँ पर क्या खबर है? खबर यहाँ पर यह है कि उत्तर प्रदेश औद्योगिक प्रशिक्षण सेवा नियमावली के कई उपबंधों की वैधता चुनौती याचिकाओं की सुनवाई 16 नवंबर को होगी। इसके तहत अनुदेशकों की भर्ती अर्हता में मनमानी और एनसीवीटी मतलब national council of vocational training के निर्देशों की अनदेखी करने का आरोप लगाया गया है। बेरोजगार औद्योगिक कल्याण समिति व उनतालीस अन्य की याचिका की सुनवाई न्यायमूर्ति एसपी केसरवानी तथा न्यायमूर्ति राजेंद्र कुमार की खंडपीठ कर रही है। याचिका पर तर्क दिया गया कि एनसीवीटी के प्रस्ताव को स्वीकार कर।
उन्नीस सौ छियानवे में केंद्र सरकार ने सीटीआई यानी कि सेंट्रल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट प्रशिक्षण के लिए राज्य व केंद्र शासित प्रदेशों को नियमों में बदलाव का निर्देश दिया था। इसमें अनुदेशकों की भर्ती के लिए सीटीआई अनिवार्य योग्यता रखने को कहा गया। इसके तहत प्रदेश में 8 अगस्त तीन को नियम संशोधित किया गया। चार माह के भीतर ही राज्य सरकार ने सीटीआई को अनिवार्य के बजाय वरीयता में रखने का आदेश दिया, जिसे चुनौती दी गई है। 16 नवंबर को इस पर सुनवाई होने जा रही है। तो दोस्तों ये थी आज की पूरी अपडेट। और रही बात जॉब की, तो आप लोग बिल्कुल तैयार रहें और नियमित रूप से आप लोग तैयारी करते रहें। और देखो यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल एस सी की जो भी परीक्षाएं होती हैं उसमें जो जीएस आता है उस पर आप लोग खास तौर से फोकस करते रहें। इस चैनल पर लगातार आपको अल्टरनेटिव तरीके से हर परीक्षा के लिए प्रैक्टिस टेस्ट अवेलेबल करवाए जा रहे हैं, उसको भी आप लोग लगाते रहें। जो भी प्रश्न इस चैनल पर आपको उपलब्ध होते हैं बिल्कुल आपके पाठ्यक्रम के अनुसार और बिल्कुल टू दी पॉइंट होते हैं। जो लोग अभी तक कभी इस प्रैक्टिस सेट को हल नहीं किए हैं, एक बार हल करके देखें, उनको पता चलेगा कि कैसे प्रश्न यहाँ पर आपको करवाए जाते हैं और प्रश्नों का लेबल क्या होता है। निश्चित रूप से आपको एक अलग प्रकार का अनुभव होगा और इससे आपको काफ़ी नॉलेज मिलेगी। तो दोस्तों ये थी आज की पूरी अपडेट। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर भी किया करें। Thank you so much, have a great day. जय हिंद।